एक बहुत पुरानी चुडैले कजबे के पास बनी तूटी फूटी गुफा में छुपकर रह रही थी। एक हाथसे में वो लोगों की मार से अपनी जान बचा कर भाग गई थी। इसलिए वो अब इंसानी लोगों की नजरों में नहीं पढ़ना चाहती थी। थंड हो या गर निकलने से पहले वापस अपनी गुफा के अंदर ही छुप जाती। ऐसे ही उसका जीवन चल रहा था पर जैसे ही ठंड आती उसकी एक मुसीबत बढ़ जाती थी। जो थी नहाने वाली। उसे ठंडे पानी से बहुत डर लगता था। जैसे जैसे ठंड बढ़ती जाती उस अपनी गुफा में आ जाती। पर क्योंकि अब सर्दिया आ गई थी तो उसके लिए मुसीबत आ गई थी। रोज की तरह आज भी तीन बजे सुबर चुडैल कुए पर नहाने जाती है। आएगी या फिर सीधा गर में आएगी तब। चुडैल नहाने के लिए कुए के पास गई तो थी और उसने एक बाल्टी भर कर पानी भी निकाल लिया था। पर जैसे ही उसने ठंडे पानी से भरी बाल्टी में अपनी एक उंगली डुपोई। उसकी सिट्टी पिट्टी गुल हो गई। आज फिर वो बिना नहाय ही वापस अपनी गुफा में आ गई और ठंड से कुरकुराती हुई वापस अपनी रजाई में खुसकर सो गई। धूप सर पर चढ़ाती है। दोपहर के बारब बच जाते हैं तब चुडैल की नीन भूख से खुलती है। अरे वाप ये ठंड के मौसम में सौन्धी सौन्धी धूप की किरने। कितना अच्छा लग रहा है। काश की सुबह नहाने के वक्त भी धूप ऐसी रहा करे। पर ये तो हो ही नहीं सकता ना क्योंकि सूरश तो अपने समय से ही निकलेगा। और इस समय में बाहर जा नहीं स क्या करूं मैं तो बोर होने लगी हूँ रोज के रोज पूरा दिन गुफा में घुसे रहो। अब तो जब रात होगी और लोग अपने अपने घरों में सो रहे होंगे तब ही मेरा बाहर जाना हो सकता है। इधर चिंटू की मम्मी चिंटू को एक घंटे से आवाज लगा रहे थी। अरे चिंटू कब से पानी गरम हो रहा है। आके नहा ले अब तो या पूरा हफता ऐसे निकालना है बिना नहाए। भगवान जाने कौन से ऐसे करम किये थे मैंने जो ऐसी निकम्मी आउलाद मिल इतना कहकर वो वापस अपने कमरे में रजाई में घुस कर फोन चलाने लगता है फिर रात को। और शिकार का इंतजार करने लगती है। वो देखती है कि एक साइकल पर कोई जा रहा होता है। और कहकर वो साइकल वाले के चीथड़े चीथड़े कर देती है और उसका सारा खुन पी जाती है। और कुछ तक गर्मा हटाई और पेट भी भर गया। अब यहाँ जादा देर रुखना सही नहीं। किसी ने देख लिया तो लेने के देने पड़ जाएंगे। और तुरंत चुड़ेल वहाँ से रफुचकर हो जाती है। फिर सुबह के तीन बचते हैं और चुड़ेल जैसे तैसे हिम्मत करके कुवें पर नहाने जाती है। पर ठंडे ठंडे पानी को छूते ही उसका इरादा फिर बदल जाता है और वो बिना नहाए फिर से वापस आ जाती है। इसी तरह एक महीना निकल गया। पर चुड़ेल पर खुचली होने लगी थी। पर चुड़ेल को अंदाजा ही नहीं था कि ना नहाने की वज़े से उसके शरीर पर गंदगी से हीटानू पैदा हो गये थे। गंद आ रही है या मुझे ही आ रही है सिर्फ। गंद? कैसी गंद? मुझे तो नहीं आ रही। हाँ हाँ तुम्ही क्यों आएगी जो खुट ठंड का बहाना बना कर हफ्तो नना है उसे तो वैसे भी आदत हो जाती है गंद की तो तुम्हारी नाक को तो वैसे भी आदत रहती है सरदी भर इस गंद की। हम हम बकवास बंद करो और चुपचाब खाना खाकर सो जाओ मुझे सुबह आफिस भी जाना है और क्या ये रोज रोज नहाना नहाना लगाकर रखती हो ये परफ्यूम डीयो हम जैसों के लिए ही कंपनी बनाती है और ना बताओ इनके कोई क्यों खरीदेगा हम बोलो बोलो हम जैसे लोग ही इनको रोजगार देते हैं देखा जाए तो जाके दुकान वाले से पूछना कि सरदी में उसकी दुकान से कितने परफ्यूम डीयो बिखते हैं हम बड़ी आई नहाने का पाठ पढ़ाने वाली नोक छोक के बाद दोनों जाकर सो जाते हैं यहां रोज की तरह चुडैल अपना शिकार करने सड़क पर जाती है और जो बकरा फस्ता उसका खून पीकर फिर कुए पर नहाने जाती है पर महीने भर ना नहाने की वज़ह से जहां जहां से वो गुजर थी हर जगा बुरी पूल पार्टी करने को बोल दो तो ठड़ नहीं लगेगी यहां बद्बु की वज़ह से ममता भी परिशान होकर उठ जाती है आधी रात को ही और सूंग सूंग कर देखने लगती है कि यह भगयंकर बद्बु कहां से आ रही है अरे यह सड़े चुहे जैसी बद्बु कहां से आ रही है फिर वो लाला को सोता देखती है और तो उसे सूंगने लगती है लगता है लाला जी में सही बद्बु रही होगी यही तो नहीं नहाते हैं हफ्तों तक जब कीडे पढ़ेंगे तब समझाएगा उन्हें मैं तो इस नरक में नहीं सो सकती इधर चुडएल रोज की तरह कुए से पानी निकालती है और उसे चू कर देखती है अरे बापरे लगता है जैसे शरीर में करेंट दोड़ गया हो कितना बरफीला पानी है अरे नहीं नहीं मैं नहीं नहा सकती इस बरफीले पानी से मैं ऐसे ही सही हूँ अब तो जब गर में आएंगी तभी आए ही वापस आ जाती है अरे मरी ने मरी क्या करूं का जाओ इस खुझली से कैसे चुटकार पाओ ना ठीक से सो पाती हूँ ना शिकार खा पाती हूँ दोनों हाथ तो खुझाने में व्यास रहते हैं मेरे क्या करूं में क्या करूं बेहाल परिशान चुडैल गुफा में ही लोटती पोडती रहती है कि तभी उसे कुवे के पास से किसी की आवाज सुनाई देती है अरे अभी तो सूरज भी नहीं निकला इतनी सुबह कौन आज कुवे पर आये होगा इधर कुवे पर ममता पानी भरने आई होती है कुछ भी हो जाए आज तुम्हे लाला जी को नहला करी रहोंगी नहीं तो अपने माई के चली जाओंगी इतनी दुरगंद मैं नहीं सहन कर सकती आज मैं पहले ही पानी गरम करने वाली रोड लगा दूँगी और उनके नहाने से पहले ही गरम पानी वहां रख दूगे फिर देखती हूँ आज कैसे नहीं नहाते पानी गरम करने की रोड ये क्या होता है लगता है इसका पती भी नहीं नहाता है रोड तब ही परिशान हो रही है ये चलके देखो तो ये भला किसी अंत्र की बात कर रही थी फिर चुडएल चुपके चुपके ममता के पीछे जाती है और ममता को पानी की बाल्टी में रोड लगाते हुए देखती है पंद्रा मिनट में पानी गरम हो जाता है और ममता लाला जी को गरम पानी से नहाने को कहती है महरबानी होगी मुझे जो तुम नहालो आज पूरे कजबे में दुरगन फैला रखी है देखो अभी भी कितनी बदबु आ रही है ममता को पता ही नहीं होता कि वो बदबु चुड़ैल की थी ना की लाला की लाला गरम पानी से नहा कराता है बिना कोई नकरी किये हुए तो ये बात है क्यों न मैं भी इस रॉट को अजमा के देखू अरे पर गुफा में तो बिचली ही नहीं है पानी गरम कैसे होगा फिर चुड़ैल किसी तरह ममता के घर में ही उसी रॉट से पानी गरम करती है और गरम पानी की बाल्टी लेकर गुफा में आ जाती है फिर गुफा के अंदर ही नहाती है अरे वाह आज तो सच में मज़ा आ गया ये कैसा यंतर है इंसानी लोगों के पास जिससे ठंड में भी नहाने पर गरमी वाले मज़े आज महीनों बाद नहा कर कितना सुकून मिल रहा है तभी चुड़ैल नोटिस करती है कि उसकी खुचली भी बंद हो गई है लगता है ना नहाने की वज़े से ही खुचली हो रही थी मुझे अब ऐसा कभी नहीं करूंगे अब चुड़ैल हर दो चार दिन में चुपके से किसी ना किसी इंसानी घर से रोट से पानी गरम करके लाती और नहाती अब वो ठंड में भी नहाने लगी थी